कि भूका वो इतिहास में है एक व्यक्ति को लाया गया सिमांद कण करने के लिए वो जानता नहीं था और उसके पास केवल तीन मैने थे तो पूरा करके काम जाते समय उसने कहा कि देखो मैं इसका expert नहीं हूँ मैं जानता नहीं हूँ कैसा करना मेरे पास समय भी नहीं था जो मैंने किया है वो क्या किया है मैं भी नहीं जानता ऐसा ये विवाजन है और उस्समय योगी अरविंद ने कहा था कि इसको जाना पड़ेगा आज जिसको हम पाकिस्तान कहते हैं उसके लोग कह रहे हैं कि वो गलती हो गई ये गलती हो गई सब कह रहे हैं सब मानते हैं आप देखिये जो अपनी हटाधर्मिता के कारण भारत से अलग हो गए अपनी संस्कृती से अलग हो गए पूर्वजों का नाता तोड़ के उनको भुला दिया गया ऐसे जीवन में जिनों ने प्रवेश किया और जो भारत से अलग हो गए क्या वो अलग हो गए उससे अभी इस ख़ण तक सुख में है वो दुख में है उस अपने भूमी को छोड़ कर भारत के साथ रहने के लिए यहाँ जो आये उन्होंने अपने जीवन को अपने पुर्शार्त से फिर से कड़ा कर लिया वो आज दुखी नहीं है वहाँ दुख है क्यों है क्यों कि एक कृत्रिम जीवन में जी रहे सत्य जीवन का अंगिकार करना अगर वो गलत है तो गलती का सुधार तो यहीं हो सकता है तो उसकी बात करने में क्या लज्जा है वो सही है और जो सही है वो टिकता है जो गलत है वो आता है और जाता है इसलिए मैं कहता हूँ कि आप तयार रहे कैसे होगा क्या होगा मैं नहीं जानता मेरे कहने का कतई ये मतलब नहीं है कि भारत आकरमन करे पाकिस्तान पर गलत बात है हम उस सांस्कृती से नहीं है जो किसी पर आकरमन करती है हम उस सांस्कृती से है जिसने जी जान से मुत और जवाब देकर अपनी रक्षा तो की है वो तो हम करते हैं करेंगे लेकिन मन आकरमन करी नहीं है लेकिन लोगों के ही मन में आएगा, हो जाएगा, जैसे भी होना है, सत्य में वजयते का देश है, अखंड भारत सत्य है, खंडित भारत दुस्वपन है, जो अभी धिरे धिरे जा रहा है, वैसे वैसे एक उत्सा का संचार हो रहा है, होगा गजसला हो जो रहा है, टो है? कर दो हैं का भारतों वैसे एंग एंद